नमस्कार नमस्कार, मैं हूँ Rakesh, आप लोगों के सामने स्वागत करता हूँ। उम्मीद करता हूँ आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तेईसवां लेक्चर है KVS PRT के लिए, संभावित जो भर्ती है उसके लिए लगातार प्रिपरेशन के दौर में तेईसवां लेक्चर आप लोगों के सामने है, जिसमें आज हम देखेंगे साइंस। साइंस में एक लेक्चर हम लोगों ने ऑलरेडी कर लिया था। वैसे साइंस के कई सारे टॉपिक हम लोगों ने ईवीएस में किए हुए हैं, लेकिन प्योर साइंस के लिए ये दूसरा लेक्चर इसमें होगा। इसमें स्ट्रिक्टली उस प्रकार के क्वेश्चन शामिल किए गए हैं जो KVS PRT या सुपर टेट मतलब प्राइमरी लेवल की परीक्षा में सीधे सीधे पूछे गए हैं या पूछे जाएंगे। ऐसे ही क्वेश्चन आपको प्रिपेयर करने हैं और एक क्वेश्चन से कैसे अनेक क्वेश्चन बनते हैं वो भी हम देखने की कोशिश करेंगे। परंपरागत रूप से हम ऐसे नहीं करते कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है और उसको फिर हम लोगों ने सॉल्व कर दिया और आंसर की ओर निकाल के हम आगे बढ़ गए। हम ऐसी कोशिश करते हैं कि उस क्वेश्चन से फ्रेगमेंटेड तरीके से और कितने क्वेश्चंस बन सकते हैं, और आपको अगर वो चीज़ नहीं आती तो नोट जरूर करिएगा। अगर आपने मेरी अब तक इस, इस क्लासेस की कॉपी बनाई होती तो 23 लेक्चर में अब तक, अब तक एटलीस्ट आपको 500 क्वेश्चन मिल चुके होते और गारंटी के साथ उन 500 क्वेश्चनों में 250 क्वेश्चन आपको नहीं मिलते। तो नोट्स तैयार होते हैं ऐसे, जो चीज़ आपको आती है वो तो कोई दिक्कत ही नहीं, काम ही की नहीं आपके, जो नहीं आता है वो है आपके काम का। तो चीज़ों को लेकर शुरू करते हैं और आगे बढ़ते हैं। पहला क्वेश्चन देखिए क्या बोल रहा है, मैंने इंग्लिश में लिखा है, हिंदी में भी मैं इसको लिख दूंगा, बोल दूंगा, है ना। किस खाद्य पदार्थ को खाने से तुरंत एनर्जी मिलती है? क्वेश्चन ये है। अब ये क्या ऑप्शन में क्या रहेगा आपके? ऑप्शन में रहेगा कार्बोहाइड्रेट, ठीक है, फिर रहेगा फैट, फिर रहेगा प्रोटीन, है ना, फिर रहेगा विटामिन। इसमें सीधे सीधे आसान सा क्वेश्चन है कि किस चीज़ को खाने से, इनमें से कि, किसको खाने से आपको सबसे जल्दी ऊर्जा मिल जाती है? तो आंसर होगा कार्बोहाइड्रेट को खाने से आप लोग, आपको सबसे ज़्यादा और तुरंत त्वरित ऊर्जा मिलती है इंस्टेंटली। इसीलिए हम बोलते हैं ग्लूकॉन डी पियो। ग्लूकोज एक्चुअली इसमें क्या होता है, पूरा कार्ब ही होता है उसके अंदर वो। तो अगर आप कार्बोहाइड्रेट खाते हैं तो आपको तुरंत ही ऊर्जा मिल जाती है, फिर कुछ देर के बाद आप भूखे हो सकते हैं। फैट और प्रोटीन, इनमें इनसे भी आपको बहुत ज़्यादा ऊर्जा मिलती है, प्रोटीन से भी बहुत ज़्यादा ऊर्जा मिलती है, लेकिन तुरंत नहीं मिलती है। प्रोटीन अगर आप ले लेंगे तो आपको लंबे समय तक आपकी वो जो एनर्जी नीड है वो कंप्लीट रहेगी। फैट में, फैट की कैलोरीफिक वैल्यू सबसे ज़्यादा होती है इनफैक्ट, है ना। तो लेकिन तुरंत ऊर्जा, तुरंत तुरंत एनर्जी चाहिए, केला खाओ, है ना, क्योंकि इसमें कार्बोहाइड्रेट है। तो इस चीज़ को ध्यान देना है। वैसे क्वेश्चन कभी आ जाए कि सबसे ज़्यादा कैलोरीफिक वैल्यू, सबसे ज़्यादा ऊर्जा किससे मिलती है? फैट से मिलती है, ठीक है। प्रोटीन क्या हमारी बॉडी के बिल्डिंग ब्लॉक्स हैं, ठीक। इस चीज़ को ध्यान देना है और इस हिसाब से चीज़ों को लेकर चलना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन बोला electronic configuration of sodium. Sodium का जो सिंबल होता है वो Na होता है। इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन मतलब क्या होता है कि जो ये एलिमेंट्स होते हैं, जो ये तत्व होते हैं, इनके इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन आप लोगों को पता है, है ना। और उन, जो इस एलिमेंट के अंदर, एटम के अंदर, अणु के अंदर ये जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं इसका डिस्ट्रीब्यूशन किया गया होता है। इनके घर बने होते हैं छोटे छोटे, जिनको हम ऑर्बिटल्स बोलते हैं, है ना। मान लीजिए आपको पहले ही पता होना चाहिए कि सोडियम का परमाणु क्रमांक या एटॉमिक नंबर कितना होता है। आपको एक से लेके बीस तक एटॉमिक नंबर अच्छे से बच्चे याद होने चाहिए, बिल्कुल इतने से काम चल जाएगा। एक से लेके बीस तक आपको याद होने चाहिए। तो सोडियम का नंबर है ग्यारह। ये क्वेश्चन 2018 वाले में आया था। सोडियम का नंबर ग्यारह है। इसके लिए इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन को सेट करने के लिए फार्मूला होता है टू एन स्क्वायर। एन होता है शेल लेवल, कि किस लेवल की बात हो रही है। जैसे कि हम ये देखते हैं, मान लीजिए ये एटम है, उसमें यहाँ पे नाभिक होता है, इसके बाद कुछ रास्ते बने होते हैं ऐसे ऐसे ना, ऑर्बिटल्स इसको बोलते हैं, शेल या ऑर्बिटल्स। ये एक्चुअली रास्ते होते हैं, इन्हीं रास्तों पर ही इलेक्ट्रॉन मूव करता है, एक तरह से इनके घर लगा लीजिए होते हैं। तो ये होता है, ये इसको वन बोलते हैं, सब ये इसको टू बोलते हैं, इसको थ्री बोलते हैं। तो यहाँ एन की वैल्यू अगर आप वन कर देंगे तो पहला घर जो है आपका, है ना, एस ऑर्बिटल जो है, इसमें कितने आ सकते हैं, टू इंटू वन का स्क्वायर, तो मतलब दो। ऐसे अगर हम एन की वैल्यू टू फुट कर दें तो अगला हाउस हो जाएगा एट। तो इसी तरीके से हम इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन किसी की भी पता लगा सकते हैं और इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन का डिस्ट्रीब्यूशन कर सकते हैं। तो सोडियम का परमाणु क्रमांक है ग्यारह, तो इसके लिए पहले घर में आ जाएगा दो, दूसरे घर में आ जाएगा आठ, और बचा कितना, एक, वो तीसरे घर में पहुँच जाएगा। तो ये इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है, आपको इसी प्रकार से दी जाएँगी पेपर में, आपको देखना होगा। और जिसके लास्ट वाले घर में एक, दो या तीन इलेक्ट्रॉन होते हैं ना, वो मेटल होते हैं, धातु होते हैं, वो ऐसे ही याद करने का तरीका है। और एक और चीज़, बाहर के घर में जितने कम इलेक्ट्रॉन होंगे वो एलिमेंट उतना ज़्यादा रिएक्टिव होगा, उतना ज़्यादा जल्दी अभिक्रिया करने के लिए उपलब्ध होगा, because ये इनकी अपर लिमिट होती है। अगर एक किसी घर में दो आ सकते हैं और इस घर में दो हैं, इस घर में मैक्सिमम आठ आ सकते हैं और आठ ही हैं, तो विज्ञान में जो भी रिएक्शन होती है ना, वो सिर्फ और सिर्फ स्थायित्व प्राप्त करने के लिए होती है, स्टेबिलिटी प्राप्त करने के लिए होती है। तो सोडियम हमेशा चाहेगा कि इस वन इलेक्ट्रॉन को मैं लूज कर दूँ और शांति प्राप्त कर लूँ, एकदम स्टेब्लिश्ड हो जाऊँ मैं, है ना, स्टेबलाइज हो जाऊँ। इसीलिए तो आप लोगों ने सोडियम और क्लोरीन का रिएक्शन देखते हो, है ना। क्लोरीन का कितना है, सत्रह है, टू एट सेवन। क्लोरीन को एक चाहिए स्टेबिलिटी के लिए, तो बहुत ज़्यादा नीड है। इधर सोडियम को एक डोनेट करने की नीड है, क्लोरीन को एक लेने की नीड है, तुरंत रिएक्शन हो गया, नमक बन गया। ठीक है, तो ये इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है, पेपर में पूछा जा सकता है। एक से बीस तक याद कर लीजिएगा। नेक्स्ट, मोस्ट अबंडेंट गैसेस के ऊपर अब क्वेश्चन देखो आते हैं, कौन सी गैस कहाँ पे। मोस्ट अबंडेंट गैस यूनिवर्स में, ब्रह्मांड में, अबंडेंट मतलब प्रचुर मात्रा में। कौन सी गैस प्रचुर मात्रा में मिलती है पूरे यूनिवर्स में, ब्रह्मांड में? वो है हाइड्रोजन। कौन सी बच्चे? Hydrogen gas. पूरे ब्रह्मांड में हाइड्रोजन है सबसे ज़्यादा, एक चीज़ याद रखना। अब हम कहेंगे अपने अर्थ एटमॉस्फेयर में मोस्ट अबंडेंट गैस, पृथ्वी के वातावरण में नाइट्रोजन। कौन सी है? नाइट्रोजन। अर्थ क्रस्ट के अंदर, पृथ्वी के क्रस्ट के अंदर कौन सी अबंडेंट है? ऑक्सीजन। तो बेटा इसको याद रखना है आपको। Most abundant gas in earth crust oxygen, most abundant gas in atmosphere वातावरण में नाइट्रोजन, और पूरे यूनिवर्स में हाइड्रोजन। तीन क्वेश्चन हो गए, ऐसे क्वेश्चन आपको करने हैं। केबीसी क्लासेस लगातार चल रही हैं, आप चाहें तो उससे जुड़ सकते हैं। किसी भी समस्या के लिए आप बात कर सकते हैं। केवीएस की प्रिपरेशन, बीओ की प्रिपरेशन, पीसीएस की प्रिपरेशन अगर आप कर रहे हैं सीरियस होके तो लगे रहिए, ये चैनल बिल्कुल आपके काम का है। टेलीग्राम पे इस चैनल के नाम को सर्च कीजिए, ज्वाइन कीजिए, उसको फ्री है बिल्कुल वो, और उस पर आप दुनिया भर के क्विजेज, इंपॉर्टेंट चीज़ें, एक इंटरेक्शन, एक, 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 एक क्लोज्ड कम्युनिटी बनती है, है ना, वहाँ चीज़ें ज़्यादा अच्छे से भी हम डिस्कस कर पाते हैं, कोई किसी कोई समस्या होती है। इसके अलावा क्लासेस भी आप अगर आप लेना चाहते हैं तो क्लासेस भी आप वो ले सकते हैं। कोई भी समस्या हो आप seven six seven eight double six double eight two seven पे व्हाट्सअप कर सकते हैं, बात कर सकते हैं। अब देखिए एक क्वेश्चन ये भी आ गया, रेस्पिरेशन कोशिका के अंदर, कोशिका के अंदर, सेल के अंदर श्वसन की जो प्रक्रिया होती है वो कहाँ होती है? पेपर में हजार बार आता है। आंसर है माइटोकॉन्ड्रिया। माइटोकॉन्ड्रिया बोलते हैं ना आप लोग। इसको सेल का पावर हाउस भी बोलते हैं, कोशिका का पावर हाउस भी बोला जाता है। ठीक है, next point, the percentage of oxygen found in exhaled, मतलब जब हम सांस छोड़ता है कोई व्यक्ति, हाँ ह्यूमन, तो ऑक्सीजन कितनी बाहर निकलती है। आपको बता दें कि हम जो हवा हवा को लेते हैं अंदर, है ना, सांस लेते हैं, उसमें क्या होता है, नाइट्रोजन होती है सेवेंटी एट परसेंट, ऑक्सीजन होती है 21 परसेंट, कार्बन डाइऑक्साइड होती है point zero three percent, argon point nine percent, point zero nine percent के आसपास। तो जब ये हम इनहेल करते हैं, जब हम इनहेल करते हैं, सूंघते हैं, हाँ, सांस अंदर लेते हैं, तो इस रेशो में हवा अंदर जाती है, इस रेशो में हवा जाती है। जब हम एक्सहेल करते हैं, बाहर निकालते हैं, है ना, नाइट्रोजन तो हमारी बॉडी में नीड ही नहीं होती है, तो यूँ यूँ वापस आ जाती है पूरी की पूरी। ऑक्सीजन वापस आती है सत्रह परसेंट के आसपास, सोलह से सत्रह परसेंट के आसपास, और सी ओ टू वापस आता है करीब चार परसेंट इतना। मतलब हम चार फीसदी ऑक्सीजन अंदर रखते हैं, बाकी ऑक्सीजन थ्रू आउट कर देते हैं। नाइट्रो और पॉइंट जीरो थ्री से चार परसेंट कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा बढ़ जाती है। इसीलिए तो हम बोलते हैं कि हम ऑक्सीजन लेते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं। एक्चुअल रेशो ये होता है, सांस लेते समय ये रेशो, सांस छोड़ते समय ये ratio. Next point, reflex action. Reflex action क्या होता है? अचानक से रिएक्ट करना, अचानक से बॉडी की मूवमेंट होना। जैसे बच्चे को लगता है कि अभी तो मुझे कोई मार पड़ने वाली, तो यूं होता ना, जैसे आप कोई कोई यूं करे हमारी आंखों के सामने, तो हमें, हमें पता भी नहीं लगेगा, हमारी बॉडी यूं कर देगी। लेकिन जैसे जैसे हमारी एज होती है हम रिएक्ट नहीं कर पाते हैं, बुजुर्ग लोग, है ना, बच्चा है वो भी रिएक्ट नहीं कर पाता है। तो ऐसा क्या होता है कि रिफ्लेक्स एक्शन होता है? ये बेसिकली ये इम्पल्स होता है इलेक्ट्रिक करंट का, जो कि फ्लो करता है हमारी स्पाइनल कॉर्ड से, हमारी रीढ़ की हड्डी से इस, वो, ये ट्रेवल करता है और ये एक रिफ्लेक्स एक्शन जनरेट करता है, है ना। आपको दिख रहा है कोई खतरा आया तो अचानक से आप ऐसे हो जाओगे, तो खेलते हैं तो यूं कर लिया हम लोग, वो रिफ्लेक्स एक्शन होता है। पहले से एंटिसिपेट कर लेना। ये रोल ऑफ कैटलिस्ट, कैटलिस्ट बोलते हैं उत्प्रेरक को। उत्प्रेरक क्या होता है? उत्प्रेरक बेसिकली ऐसा तत्व पदार्थ होता है जो रिएक्शन में हिस्सा नहीं लेता है, लेकिन रिएक्शन को स्पीड अप कर देता है। कैटलिस्ट वो चीज़ें होती हैं जो किसी भी रिएक्शन को स्पीड अप, तेज कर देती हैं। मतलब कोई रिएक्शन नहीं हो रहा तो उसको करने पर मजबूर कर देती हैं। जैसे मान लो फोटोसिंथेसिस ही है, है ना। फोटोसिंथेसिस धूप में ही क्यों होता है, सनलाइट क्यों होती है? Because जो धूप होती है ना वो उत्प्रेरक के रूप में कार्य करती है। बहुत सारे रिएक्शन हैं, ठंडे टेम्परेचर पर नहीं हो रही, थोड़ा गर्म किया हो गया, है ना। किसी चीज़ को कोई हमने आग लगाते हैं किसी कागज़ पे, उसको जब तक माचिस नहीं लगाएंगे तब तक नहीं जलता है वो, है ना। कई सारे तो उत्प्रेरक बेसिकली रिएक्शन के का पार्ट नहीं बनते, वो प्रोडक्ट में कोई अपना हिस्सा नहीं रखते, लेकिन वो स्पीड कर देते हैं, रिएक्शन को तेज गति से करने में मदद कर देते हैं, है ना। ये होता है। और बहुत निकल एक बहुत फेमस उत्प्रेरक है, निकल काफ़ी ज़्यादा यूज होता है इसमें कैटलिस्ट के रूप में। Next point, solubility of solute. Solute और सॉल्वेंट तीन चार चीज़ें हैं, सॉल्वेंट, सॉल्यूट, सॉल्यूशन। एक हिंदी वाले भी समझ लो, सॉल्वेंट जिसमें घोला जा रहा है, सॉल्यूट जो घोला जा रहा है, सॉल्यूशन इन दोनों का जोड़। जैसे पानी है, चीनी है, तो पानी हो गया सॉल्वेंट, चीनी हो गया सॉल्यूट, और उनको मिक्स कर दिया तो बन गया सॉल्यूशन। तो ये बोल रहे हैं कि सॉल्युबिलिटी ऑफ सॉल्यूट मतलब आप एक देखेंगे कि पानी के अंदर आप चीनी घोलते जा रहे हैं, घोलते जा रहे हैं, घोलते जा रहे हैं, एक पॉइंट आएगा कि खूब हो जाएगी चीनी, खूब एक पॉइंट आएगा कि चीनी घुल ही नहीं पा रही है, बिल्कुल रबड़ी बन गई उसकी ना, जैसे हलवाई करते हैं, हाँ, देखा आप लोगों ने, चाशनी बनाते हैं, वो बनाते हैं, बनाते हैं, बनाते हैं, फिर चाशनी, फिर गर्मी पैदा करते हैं, टेम्परेचर जब बढ़ाते हैं ना तो फिर इसकी सॉल्युबिलिटी इंक्रीज हो जाती है। तो सॉल्यूशन में सॉल्यूट ऐड करने की ताकत इंक्रीज हो जाती है अगर हम टेम्परेचर को इंक्रीज कर दें। अगर आप तापमान ज़्यादा रखते हैं तो ज़्यादा चीनी घुल जाएगी पानी में, है ना। तो टेम्परेचर से वेरिएशन है घोल का, अगर टेम्परेचर बढ़ाएंगे तो सॉल्यूट ज़्यादा घुल सकता है, है ना। टेम्परेचर से बिल्कुल से डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है ये, इसको ध्यान देना है। नेक्स्ट पॉइंट, सलाइवा मतलब लार। हमारे मुंह में जो लार आता है ना, वो किस, उससे क्या चीज़ पचती है? गुलाब जामुन का नाम लो, लार आ जाएगा। चिकन नॉनवेज वाले जो खाते हैं ना, तुरंत लार आ जाएगा, है ना। कुछ अच्छा चीज़ खाने के लिए मुंह में तुरंत सलाइवा सिक्रेट होने लगता है। वो किसके डाइजेशन में काम करता है? आंसर है स्टार्च, स्टार्च कार्ब्स के लिए, है ना। इसको डाइजेस्ट करता है और चीज़ों को डाइजेस्ट नहीं करता ये। अगर लार नहीं आया होता तो सूखा सूखा खाना अटकता है ना, यही है। ये थे आज के क्वेश्चन। कैसा लगा मुझे ज़रूर बताइएगा। हम लोगों ने कम से कम पंद्रह से बीस क्वेश्चन किए हैं, यकीन मानिए। जो क्वेश्चन पहली बार आपने देखे हैं या नहीं आते थे उसको नोट जरूर करिएगा, फ़ायदा तभी होगा। उम्मीद करता हूँ लेक्चर आपको अच्छा लगा होगा। Thank you, thank you so much, bye bye.